हेलो दोस्तो, स्वागत आपका मारी योटुब चानल याहू बाबा पेई CSS के इस कोर्स में आप CSS के एक नई प्रॉप्टी सीखने वाले हैं जिसका नाम है स्क्रॉल बिहेवियर आईए पहले में इसका आपको एक एक अग्जामपल दिखाता हूँ एक डिव है उसके बाद एक दूसरा डिव है यहाँ पर Session 2 और Last में Session 3 करके भी हमने एक डिव ले रखा है अब जैसी मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यह Session 1 पर चले जाता है और जाता भी कैसे है मतलब कि Smooth Scrolling से आप देखिए Scrolling जो होगी वो Smooth होगी मैंने 2 पे क्लिक किया और यह देखिए मतलब कि जो स्क्रॉल हो रहा है वो एकदम smoothly हो रहा है वो जटके से नहीं हो रहा आप ध्यान से देखिए यह देखिए तो इस तरह की जो Smooth Scrolling है अगर आप अपने पेज में लगाना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे पास जो नहीं प्रॉक्ट है यह उसका नाम है Scroll Behavior आईए पहले समझते हैं कि इसको हम यूज कर से कर सकते हैं देखिए हमारे पास HTML के अंदर एक Anchor Tag होता है और जैसा कि मैंने आपको अपने HTML के Tutorials में बताया कि Anchor Tag से हम तीन तरीके के Links बना सकते हैं एक होता है External Link, एक होता है Internal Link और एक होता है Email Link अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हैं तो मैं उपर आई बटन पर उसका एक Link देदूगा जहां से जाके आप यह देख सकते हैं कि हम Anchor Tag के यह तीनो Links कैसे यूज कर सकते हैं तो यहां पर Basically अगर हम Scroll Behavior को यूज करना चाते हैं तो आपको Page में लगानी होगी Internal Page Linking और जो Internal Page Linking होती है यह Basically यह तो पूरे Document पे लगती है या फिर हम Particular किसी एक Deep पे भी लगा सकते हैं जहां पर हम Deep को Overflow hidden करके या Scroll लगाकर उसमें Overflow Data को Scroll से देख सकते हैं अब जैसी ही आपका Internal Page Linking को यूज करके Scroll बार दिखने लगेगा तब ही आप उसमें यूज कर सकते हैं अपना निया CSS की Property जिसका नम है Scroll Behavior देखिए अगर आप इसे Document पे लगाना चाते हैं पूरे Document में तो उसके लिए आप इस Property को Estimal Tag के अंदर यूज करेंगे और अगर आप Particular किसी एक Div को Scroll बार लगाके उस पे Smooth Scrolling लगाना चाते हैं तो उसके लिए आप जो ये Property है Scroll Behavior इसको आप Div Tag पे लगाएंगे ये दोनों तरीके की Scrolling जो है मैं भी आपको Practically करके दिखाऊंगा अब जो Scroll Behavior है इसके अंदर हमें Value क्या देनी होगी इसके अंदर Basically हमेरे पास दो तरीके की Values है एक है Auto एक है Smooth देकि Auto देने से ये इसके Default Value है इससे कुछ भी चेंड नहीं होगा और इसकी जगह पे अगर आप यहाँ पे Smooth यूज करते हैं तभी आपकी जो Scrolling का Behavior है वो Smooth हो जाएगा तो आईए शुरू करते हैं Practical और मैं आपको दिखाता हूँ कि हम Scrolling की Behavior को Smooth कैसे कर सकते हैं यहाँ देखिए Web Browser के अंदर मैंने अपना एक Document बनाया है ScrollBehavior.html अब यहाँ पे देखिए उपर एक Menu है जिसमें चार तरीके के आपको Link दिख रहे है Home, About Us, Gallery और Contact Us उसके नीचे यहाँ पर हमार पस Gallery का Session है और Last में हमार पस Contact Us का Session है यह देखिए इनका Color मैंने अलग-लग रखा है अब मैं करना क्या चाता हूँ? मैं चाता हूँ कि जैसी मैं About Us पर क्लिक करूँ तो यह सीधा Scroll होकर About Us वाले Session पर चला जाए तो उसके लिए सबसे पहले मैंने को यहाँ पर यूज करने पड़ेगी अपनी Internal Page Linking आईए पहले Practically उसको करते है यहाँ देखिए Web Editor के अंदर मैंने यहाँ पर अपना यह document ओपन कर रखा है ScrollBehue.html अब यहाँ पर हमार पस ऊपर CSS आपको दिख रही है मैं आपको पहले दिखा देता हूँ देखिए HTMLS की जो हमार पस menu आ रहा है उसके हमने ID लगाया menu और यहाँ पर उसके अंदर चार links आ रहे है जो भी खाली है जिनके अंदर HR-EF के अंदर कोई भी हमने link पास नहीं किया है और यहाँ पर हमारे पास पहला जो div है उसके हमने class लगाया यह session और यहाँ पर उसके साथ ID भी है जिसके अंदर हमने दिया home तो इस सरह जितने भी अलग-अलग sessions है उसके लिए हमने अलग-अलग IDs लिये है यहाँ देखिए about us के लिए हमने यहाँ पर ID लिया about और इसी तरह gallery के लिए हमने ID लिये gallery और last में हमारे पास contact के लिए भी हमने जो ID लिये वो है contact अब मैं चाता हूँ कि जैसी ही मैं contact पर क्लिक करूँ उपर से link से तो यहाँ पर scroll हो के आ जाए इस वाले ID पर तो इसके लिए मैं यहाँ पर अपने internal page linking करने लगाँ तो यहाँ पर just मेरे को ID पास करने है क्योंकि हम internal page जब भी link लगाते है तो यहाँ पर hash लगाते हैं सबसे पहले hash की बाद हमने जहाँ पर move करना है जिस ID पर या name पर उसका नाम लिखते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं home का जो ID है वो है home तो मैंने यहाँ पर लिख दिया इसी तरह मैंने जो about us के लिए ID लिया है वो है about gallery के लिए gallery और इसी तरह last में जो हमारे पास बचा है वो है contact तो वहाँ पर मैंने जो ID लिया है वो है contact यह देखिए अब इससे जो हमारी internet page linking है वो हो चुकी है इसको भी भी मैं आपको ब्राउजर में चेक करके दिखाता हूँ यहाँ देखिए मैंने page को refresh किया और यहाँ पर आकर मैंने about us पर क्लिक किया तो देखिए इस scroll होकर about us वाले session पर आ गया अब मैं वापिस उपर जाता हूँ और यहाँ पर gallery पर क्लिक करता हूँ तो देखिए gallery पर आ रहा है मगर अभी जटके से आ रहा है आप दिहान से देखिए इसमें smooth scrolling नहीं है अभी मैंने देखिए contact पर क्लिक किया तो सीधा contact rest वाले session पर आ चुका है अब सबसे पहले मैं क्या करता हूँ जो यह menu है मैं इसको sticky कर देता हूँ ताकि जैसे ही page move हो यह menu उसके साथ यहाँ पर fix okay रह जाए document के साथ तो इसके लिए मैं यहाँ पर जाऊँगा और जो मैंने ID ले रखा menu यह menu का जो ID है इसी को मैं sticky करूँगा तो यहाँ पर मैं इसकी position देता हूँ sticky sticky देने के बाद मिरको इसकी position भी set करनी कि कहाँ पर इसे रखना है तो मैं इसे top पे zero कर देता हूँ अगर आपको position sticky के बारे में नहीं पता तो मैं उपर i button पे उसका एक link दे दूँगा जहां से जाके आप देख सकते हैं कि position sticky को कैसे use कर सकते हैं तो यहाँ मैंने file को save किया और यहाँ पर आकर about us पे click किया तो देखिए अब जो हमारा यह menu है यह sticky बन चुका है आप देख रहे हैं मैं scroll कर रहा हूँ तो यह बिल्कुल fix हो चुका है अब मैं contact us पे click करता हूँ तो वहाँ पे जा रहा है gallery पे आ रहा है about us पे आ रहा है मगर जब आ रहा है उस session पे तो एक जटके से आ रहा है इसमें smooth scrolling नहीं है अब यहाँ पे हम अपनी property यूज़ करते हैं जिसका नाम है scroll behavior तो इसके लिए अब मैं क्या करूँगा मेरे को यहाँ पर अपना selector लेना है HTML इस बात का आपको धिहान रखना है कि जब भी आप पूरे document पे scroll behavior लगाना चाहते हैं तो आप इसको HTML tag के अंदर ही लगाएंगे मतलिकी इसका selector बनाके अब यहाँ पर मैं अपनी property ले रहा हूँ scroll behavior अब यहाँ पर देखिए इसके अंदर दो values होती है एक है auto एक है smooth तो आपको auto नहीं लेनी है क्योंकि वो तो default property है यहाँ पर हम लेंगे smooth यह देखिए अब यहाँ पर मैंने file को save किया और यहाँ आके देखिए मैं about us पर click करता हूँ तो देखिए अब जो हमारी scrolling है वह smooth हो चुकी है आपको पूरा page scroll होता हुआ नजर आएगा यह देखिए यह काम हम इस property से पहले भी कर सकते थे मगर उसके लिए हमारे को javascript या jQuery use करनी पड़ती थी अब हमें इसके लिए किसी भी scripting language की जूरत नहीं है इस तरह की smooth scrolling करने के लिए यह देखिए तो आप देख रहे हैं कि कैसे पूरे document पे यह smooth scrolling लग चुकी है इसका फैदा तभी है जब आप single page website बनाने लगें आजकल बहुत सारा ऐसा trend चल पड़ा है कि single page website का तो वहाँ पर हम इसे easily use कर सकते हैं अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर आप पूरे document पे smooth scrolling नहीं चाते किसी एक div पे लगाना चाते हैं तो उसके लिए आप क्या करेंगे तो देखिए इसके लिए मैं यहाँ पर अपने document में गया जो यह पूरा हमने document बना रखा है यह पूरा menu और इसके नीचे जो अलग-लग sessions आपको दिख रहे हैं इन सबको मैं एक div में डाल देता हूँ और इस div पे ID लगायता हूँ scroll div और इस div को सबसे नीचे जाके बंद कर देता हूँ यह देखिए last में जो हमारा contact का session बंद हो रहा है इसके बाद मैं इस div को close कर देता हूँ यह देखिए अब यहाँ पे मैं file को पहले save करता हूँ अब मैं उपर जाता हूँ अब मुझे इसकी styling भी करनी पड़ेगी जो हमने यह div लिया है scroll div तो यहाँ मैंने इसे copy किया अब मैं यहाँ पर जाकर अपनी styling में यहाँ पर इसका selector बना लेता हूँ यह देखिए यह ID है तो मैंने यहाँ पर hash लगा दिया अब सबसे पहले मैं इस div को height और width दे देता हूँ देखिए यहाँ पर मैंने इसको width दे दी वो है 900 pixel और इसी तरह मैं इसको height भी दे देता हूँ 500 pixel और अब मैं चाहता हूँ कि जो भी इसमें overflow वो data हो वो scroll bar में आ जाए तो उसके लिए मैं यहाँ पर लगाँगा overflow y क्योंकि मेरे को y axis में scroll bar चाहिए तो यहाँ पर मैं लगा रहा हूँ auto तो जैसे इसमें data overflow होगा तो वहाँ पर scroll bar आ जाएगा अब क्योंकि जो scroll bar है वो यहाँ पर div पर लगेगा मत्यकि scroll div नाम की जो हमारा ID है उस पर तो यहीं पर हमें property यूज करने है अपने scroll behavior smooth यह देखिए तो यहाँ मैंने file को save किया और यहाँ देखिए यह हमारा जो div है यह पूरा div बन चुका है इसके अंदर यह menu भी आ रहा है जो fixed है और यहाँ पर अलग-अलग आपको sessions भी देख रहे हैं अब मैं इस पर click करता हूँ यह देखिए अब जो हमारी smooth scrolling है मत्यकि scroll behavior है वो इस div पर भी work कर रहा है तो आपको यहाँ पर एक बात clear होगी होगी कि अगर आप पूरे document पर लगाना चाते हैं तो वहाँ पर आप HTML का selector बनाएंगे और वहाँ पर आप हम इस property को use करेंगे scroll behavior और अगर आप किसी div पर काम कर रहे हैं और उसके अंदर smooth scrolling लगाना चाते हैं तो उस div के अंदर आपको सबसे पहले internal linking करनी है और उसके बाद उस div पर ही जो parent div है वहाँ पर आपको property use करनी है scroll behavior और इस property selected है एक important बात है जो मैं आपको बताना चाता हूँ यहाँ देखिए मैंने अपनी website open की हुए can I use इसके अंदर यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ scroll behavior का कि इसको कौन-कौन से browser support करते हैं at present इसे सारे latest browser support कर रहे है यहाँ देखिए edge का जो latest version है 79 वो भी इसे support कर रहा है chrome के भी इसे सारे version support कर रहे हैं firefox, opera और यहाँ पर जो हमारे पर android के अंदर जो browsers आते हैं देखिए वो भी लगग सारे support कर रहे है मगर यहाँ पर आपको बहुत दियान रखनी है यहाँ पर अभी safari से support नहीं कर रहा है इसका मतलब आईफोन पर यह apple के laptop से हैं उन पर यह अभी support नहीं दे रहा जब मैं इस पर वीडियो बना रहा हूँ और यहाँ पर internet explorer के किसी भी version पर इसकी कोई भी support नहीं है तो इसको use करने से पहले आपको बस यह बात ध्यान रखनी है कि इसको सिरफ latest browser अभी support कर रहे है hope so आपको यह हमारा video tutorial अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो video को please like करना मत भूलिए अगर आप ऐसे ही regular updates चाते हैं तो हमारी channel yahoo baba को subscribe करना मत भूलिए